बाबू और तेजस्वी बाबू की, वो तुष्टिकरण नीति पर लगे हुए हैं। कहीं कोई जुलूस को प्रोटेक्शन नहीं था, जुलूस पर जगह जगह प्रतिबंध लगाया गया था। उस सबों के बावजूद मैं धन्यवाद देना चाहता हूं सनातनी समाज को, जो करोड़ों लोग सड़क पर थे। रही नालंदा और ए, सासाराम की बात, तो वहाँ तो बिल्कुल प्रशासन अक्षम साबित हुआ और प्रशासन और सरकार के इशारे पर यह घटना घटी है। सरकार इसकी उच्च स्तरीय जांच करावे, दोषी पदाधिकारियों पर कार्रवाई हो, जो भी जुलूस और शोभा यात्रा में पत्थरबाजी किए हैं, रो रो रोड़ेबाजी किए हैं, उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई हो, नहीं तो भारतीय जनता पार्टी चैन से नहीं बैठेगी। और वहां जाकर के स्थिति सामान्य होने पर जो सही होगा, दूध का दूध पानी का पानी, वहां जगह पर फैसला लेकर के आगे की कार्रवाई सुनिश्चित करेगी।
हावड़ा में भी वायलेंस काफ़ी हुआ।
ममता बनर्जी तो भड़काई है। ममता बनर्जी तो बोली कि रमजान का महीना है, अगर हिंदू जाता है तो उसको खदेड़ दो। ममता बनर्जी तो इस्लामिक स्टेट बनाना चाहती है पश्चिम बंगाल को। आप देखिए कि बंगाल में किस तरह हिंदू समाज रह रहे हैं। एक तरफ रामनवमी का जुलूस और वो धरना कर रही थी, आ रही थी अल्पसंख्यक समाज को, जो बंगाल में बहुसंख्यक हो गया है।
वहाँ के गवर्नर बोलते हैं कि हनुमान जी ने धर्म की रक्षा के लिए आग लगाई थी, लेकिन जो अधर्म के रक्षा के लिए आग से खेलेंगे उनको आग उगलने के लिए मजबूर कर देंगे हम लोग।
देखिए, निश्चित रूप से मैंने विधानसभा में भी कहा, मुस्लिम समाज की विडंबना है कि वो दूसरे समाज के लोग को मानते ही नहीं है। भाईचारा बंधुत्व है तो उनको अपने समाज में है और दूसरे समाज को काफिर मानते हैं और काफिर कटने योग्य है, मारने योग्य है। तो बंगाल में तो जनसंख्या बढ़ा करके 30 परसेंट पैंतीस परसेंट मुसलमान हो गया और जहां भी 30 परसेंट से ज़्यादा मुसलमान है वहां हिंदुओं को न पूजा पाठ करने का अवसर मिलता है, न शोभा यात्रा निकालने का अवसर मिलता है, और सरकार वोट बैंक के लालच में अंधा बन करके बैठी हुई है।
वहाँ के टीएम अभिषेक बनर्जी ने कहा है कि सीआईडी को इसकी जांच का बोल दिया।
सीआईडी नहीं, सीबीआई से जांच होगी तभी कुछ होगा। सीआईडी तो राज्य सरकार के अधीन होती है, वो तो जैसा राज्य सरकार चाहेगी वैसा होगा।
मोहन भागवत ये कहते हैं कि सत्तर सात दशक से ज़्यादा हो गया, अभी पाकिस्तान के लोग खुश नहीं है, वो लोग अब मानने लगे हैं कि बंटवारा जो है गलत था।
देखिए, निश्चित रूप से आप देख लीजिए कि वो अप्राकृतिक बंटवारा था और आप देख रहे हैं कि एक तरफ भारत में अन्न धन की कोई कमी नहीं है, यहाँ कोई भूखे नहीं सोता है, अन्न का भीख मांगने वाला गांव घर में बंद हो गया, वहीं आटा के लिए बारह लोग कल लोग कराची में मरा है। तो निश्चित रूप से वहाँ के जनता मोदी मोदी कर रही है। बिहार और देश के कुछ लोग और नेताओं को मोदी काटता है, लेकिन पाकिस्तान में लोग मोदी मोदी बोल रहा है।
अच्छा, ये आरजेडी ये आरोप लगा रही है कि।
ये देखने वाली बात है कि सासाराम में अमित शाह जी का प्रोग्राम है, वहाँ हिंसा हुआ, नवादा जो नालंदा का बॉर्डर है वहाँ भी हिंसा हो रहा है।
ये बिल्कुल आरजेडी के लोग और जदयू के लोग करवाए हैं। सरकार प्रायोजित ये, ये दंगा हुआ है नालंदा और सासाराम में, चूंकि अमित शाह जी का प्रोग्राम प्रभावित हो और भारतीय जनता पार्टी की लोकप्रियता से, और ये लोग मानसिक असंतुलित हो गए हैं। आज कुछ बोलते हैं, कल कुछ बोलते हैं। इन लोगों को बोली से कोई लेना देना नहीं है, बिहार की जनता से कोई लेना देना नहीं है। किस तरह सत्ता में बैठे रहे और सत्ता का मलाई खाते रहे, इसी में चाचा भतीजा लगे हुए हैं।